नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं ग्रैंड धर्मा सनमार्ग जेट का महिना सबसे ज़्यादा कस्टकारी महिना है और इस महिने में सूरी के रोधर रूप से धर्ती का पानी का वास्पी करंतेजी से होता है लेकिन हिंदू मानेताओं की माने तो जेष्ट के महिने में गंगा दसहरा नर्जला एकादसी जेसे ब्रत रखे जाते हैं और साथ ही जेष्ट के महिने में जल दान का महत बहुत जादा है पसुपक्षियों के निमित अगर आप जल की वेवस्था करें तो हर देवी देपता का आशिरबाद मिलता है गुरुवार का दिन भगवान स्री हरी विश्णु के अराधना का दिन है अगर उनकी किपड़ा मिल जाए तो ब्यक्ति को जीवन में सभी प्रकार के सुख प्राप्त होते हैं और जिन पर स्री हरी का हाथ होता है जिनके सर पर ऐसे लोगों को जीवन में कभी कोई तकलीफ आ ही नहीं सकता आज हम आपको गुरुवार के दिन करने वाले छोटे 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 आसान से प्रियोग बताएंगे जो आपके जीवन के तमाम परिसानियों से आपको बाहर निकालेगा तो चलिए सुरुबात करते हैं देखिए सबसे पहली बात तो गुरुवार के दिन घर में पोशा नहीं लगाना चाहिए ये तो आपको पता है लेकिन अगर आप बहुत जरूरी है बहुत गंदा है घर अब आपको घर धुलवाना है क्या करेंगे एक चुटकी हल्दी पानी में डाल दीजेगा तो दोस्त कम हो जाता है कम हो जाता है याद रखिए मिटता नहीं है कम हो जाता है इमर्जनसी हो तब और गुरुवार के दिन जब आप असनान वेगरा करके पूजा पाठ करने की तैयारी करें तब भगवान स्री हरी के पूजा के थाल में हल्दी जरूर रखिएगा संख जरूर बजाना चाहिए एक तो मालक्षमी की किरपा बरस्ती है दूसरा नकात्मक उर्जा दूर भाग जाती है तो इस दिन बहुत सारे छोटे छोटे परियोग होते हैं घर के मुखे दरवाजे पर अगर गुरुवार के दिन जल में एक चुटकी हल्दी डाल कर छिर्काओ किया जाए तो नकात्मक उर्जा दूर होती है और घर में सकात्मक उर्जा का वास होता है जब आप भगवान सुरी को जल अर्पित करेंगे तो जल में एक चुटकी हल्दी डाल कर ही अर्पित कीजिएगा अगर आप औव विवाहित हैं और ऐसे आप जल अर्पित करते हैं और केले के बिश्की भी पूजा की जाती है अगर आप ब्रिस्पतिवार का कथा सुनती हैं ब्रत रखती हैं तो ये सबसे अच्छा होता है सर्वोत्तम है लेकिन आज हम आपको कुछ खास प्रियोग बताएंगे जो तिस कहता है कि गुरुबार के दिन तुलसी के पेड़ में अगर आप जल अर्पित करते हैं तो जल में दो-चार बुंद कच्चा दूद एक चुटकी अपच्छत और थोरी सी मीठी वस्तू डाल कर अर्पित करें तो घर में सुक सम्रिद्धी आती है धन बढ़ता है लक्षमी परसंद होती है और जब आप जाडू लगाती हैं तो आप एक दो दाने जीरा डाल कर फिर जाडू से बाहर कर बाहर कर दें तो इस से बरकत बढ़ जाती है अगर आप घर से गुरुवार के दिन जरूरी काम से बाहर निकल रहे हैं तो फिर आप पीला रुमाल रखले पास में या फिर हल्दी का थोरा सा कलाई में आप हल्दी लगा लें आपके कारे बन जाते हैं कारियों में सफलता मिलती है गुरुवार के दिन छोटे छोटे परियोग जरूर करें ताकि आपका भाग साथ देने लगे अगर आपका भाग एक दम से साथ नहीं दे रहा तब ओम ब्रिंग ब्रहस्पते नमः ओम ब्रिंग ब्रहस्पते नमः या फिर ओम ग्रांग ब्रिंग ग्रांग सह गुरुवे नमः कोई भी दोरों में से कोई भी मंदर का जब कर लें तो बंद किसमत के दरवाजे खोल जाते हैं तो गुरुवार के दिन, चुकि तुलसी जी का बिसेस महत तो बढ़ जाता है और तुलसी को विश्णू प्रिया भी कहा जाता है अगर भगवान स्री हरी के चर्णों में गुरुवार के दिन से सुरू करके नियमित रूप से दो तुलसी के पत्ते अरफित करें तो आपके जीवन में धन बढ़ता है, मान समान प्रेम बढ़ता है अब कई बार होता क्या है, बार बार बिभा आप तै तो करने जाते हैं बाच्ची सलती है पर पक्की नहीं होती अगर आप पक्का करने जा रहे हैं और उस दिन गुरू बार है तो आप घर से पीले रंग की मिठाई खाकर निकलिए, आपके रिस्ते तै हो जाएंगे अगर गुरू बार के दिन आप एक लाल कपड़े में कौड़ी, पांच कौड़ी, थोड़े से गुलाब की पंखुरी और एक सिक्का चांदी का हो तो अच्छी बात नहीं तो एक रुपया का कौएन ले लीजे, मा लक्षमी को एक चुटकी अक्षट के साथ अरपित कर दें और पोटली बना कर रख लें, धन के अस्थान पर बरकत बढ़ जाती है अब एक खास उपया, देखिए गुरुबार के दिन, चुकि भगवान स्री हरी को पीला रंग पसंद है, तो इनको पीले रंग के पुस्प और अगर आप केवड़े का इत्र अरपित करें, तो जीवन में खुजाली आती है वैसे तो आप केवड़े के इत्र नहीं भी अरपित कर सकते हैं, तो कम से कम मा लक्ष्मी को आप गुलाब का इत्र अरपित करें, और जो आपकी उंगली पर लगा रह गया, आप उसको अपनी नाभी पर लगा लें, आपका भाग्योदे होता है जीवन में खुजियां बरसती है भगवान स्री हरी को पीला रंग पसंद है, इसलिए उन्हें चने की दाल और गुड का भोग लगा जाता है वैसे बेसन का हलवा का भी भोग लगा सकते हैं, पीला केला का लगा सकते हैं लेकिर याद रखिएगा, इन चीजों का भोग लगाने से रिस्तों में मिठास बढ़ेगी, पर पीला केला खाईएगा मत गुरुबार के दिन केला खाईएगा, तो रिस्तों में दूरियां आ जाएगी, बैबाहिक जीवन में टेंसन बढ़ेगा अगर आप लोगों के बीच नहीं बनती जगड़े लड़ाई होते हैं, तो केला खाना गुरुबार के दिन बंद कर दे क्योंकि केले के बिच की पूजा होती है, अगर आप अपने घर के मुखे दरवाजे पर हल्दी या फिर कुमकुम से स्वस्तिक का निसान गुरुवार के दिन बना देते हैं, तो घर में नकातमक उड़जा भी नहीं आती, और आपके जीवन की मुस्किने भी समाप्त हो जा अपने घर के मुखे दरवाजे के चारो तरफ हल्दी से अगर रेखा खीच दे, तो ऐसा करने से आपके घर परिवार में खुजियां आती हैं, किसी का टोना टोटका किया कराया नहीं असर करता, और पोछे के पानी में अगर पोछा लगाना जरूरी हो तो एक बार फिर से अगर आपका गुरू गरबड है, पेट की समस्या है, मोटापे की समस्या है, तब हल्दी और चना दाल का दान आप पास के मंदिर में कर दें, तो ऐसा करने से आपका गुरू जो गरबड फल दे रहा है, वो ठीक हो जाता है, नहाने के पानी में अगर एक चुटकी हल्दी आप अपने घर के छोटे बच्चों को नहलाएं, या जो कुमारे कन्याएं हैं वो लोग नहाएं, तो उनका सिग्र विभा का योग बनता है, और नजर दोस उतर जाता है, नहीं लगता, यानि वो लोग स्वस्थ और मस्त रहते हैं, और भाग्यो दे भी होता है, कोई भी का वरदान देते हैं देव गुरू, अब गुरुवार के दिन, अगर आपका गुरुगरह कमजोर है, बिटिया की साधी नहीं हो पा रही, तब मंतर की चीजे होती है, तब आप दाहिने हाथ में केले की पेड़ की जर बांध लें पीले धागे में, या आप चाहें तो की गांट भी आप पीले धागे में बांध कर धारन कर सकते हैं, और गुरुवार के दिन, कुछ खास परियोग किये जाते हैं, जो जीवन की मुस्किलों से आपको बाहर निकालता है, एक खास बात है, देखिए आपके घर में तुलसी का पौधा है, तुलसी के पौधे की मि दुरुवा घास आपका भागे के बंद किसमत के दर्वाजे को खोलता है, और अगर आपके महापर है दुरुवा घास, तो ये दुरुवा घास आपने अमीत रूप से गनेज जी को और पित करें, आपका राहू भी बेहतर होगा, जीवन के कस्ट कम होंगे, तो हल्दी के विसेश प्रयोग होते हैं, अगर बुरे सपने आते हैं, तो तकीये के नीचे गुरुवार के दिन हल्दी रख दें, और उसी पे सोएं, वैसे गुरुवार के दिन विसेश प्रयोगों में एक खास काम जरूर कीजेगा, जब आप अपने घर के मुख्य दरवाजे के दाहि में डाल देना है, वैसे तो ये क्रिया रोज करना है, लेकिन अगर दिन के अनुसार आप रंग के पुस्प डाल के रखे पानी या प्लेन वाटर भी रख सकते हैं, तो नाकारतमक चीजों को भी सोकता है, और आपके जीवन में आकस्मिक जो बाधाएं हैं, दुरगटनाए हैं, वो सभी चीजें समाप्त हो जाती है, तो हल्दी के वैसे तो बहुत सारे प्रियोग हैं, लेकिन कुछ खास प्रियोग हर गुरुवार किया जाए, तो हर मुश्किलों से बाहर निकलने में आसानी होती है, आपके घर में छोटे बच्चे हैं, बार बार नजर दोस के सि सिंपल है, लेकिन अगर लड़किया हल्दी का उप्टन लगाती है, कच्ची हल्दी का घिसकर, तो उनके चेहरे पर गलो भी आता है, और उनका गुरु बेहतर होता है, सिग्र विभा के योग बनते हैं, यदि आप घर से किसी सुब काम के लिए निकल रहे हैं, तो हल्दी क गनपती जी को तिलक लगाएं, और फिर अपने माथे पर लगाएं, और फिर घर से निकलें, निर्भगन रूप से आपके सभी कारें पूरे हो जाएंगे, गुरु बार के दिन जब पूजा करते हैं, तो पूजा करने के समय दीपक जलाते होंगे, अब इस दीपक में, लाइक कर सब्सक्राइब करें, और आपके कमेंट्स का भी हमें इंतजार रहेगा, वीडियो को सेर भी कर सकते हैं आप, ज्यादा जानकारी के लिए आप हमारे वेब साइट, ग्रेंधरमासर्माक.डॉट कॉम गूगल सच करके आ सकते हैं, वेब साइट का लिंक आपको डि इनी बात फिर मिलेंगे.